खपड़े का घर में खुद रहते हैं, कोई भी बेसिक मूलभूत सुविधा नहीं है, लेकिन मंदिर में इन्होंने सत्रह माले मंदिर बनाने में करोड़ों रुपया लगा दी।
हमको कुछ नहीं लगा, हमारे पे महादेव सवार थे, अपना बनाते चले गए।
महादेव सवार थे।
हाँ, अभी भी रहते हैं सवार, ऐसा नहीं है, सवार थे तभी ये बनाना।
देख लीजिए सत्रह तल्ला का ये मंदिर है जो कि बिहार के समस्तीपुर में है। समस्तीपुर की ये रोसड़ा जगह है। इनका घर है, ये बच्चा, ये किसी तरह से यहाँ एक व्यक्ति दो व्यक्ति रह सकता है। तो आप एक कुशवाहा जाति से हैं और कोईरी कुशवाहा।
हाँ। हाँ,
ज़्यादातर बोला जाता है कि मंदिरों में बाबा जी पंडित जी बनाते हैं। तो आपके बच्चे क्या करते हैं ये बताइए?
सब सरकारी स्कूल में पढ़ रहा है।
सरकारी स्कूल में। तो एक बात बताइए, लोग कहेगा कि आप मंदिर बनवा रहे हैं इतना अच्छा और अपने बच्चों को बढ़िया से पढ़ाई भी नहीं करवा रहे हैं,
हाँ, वो भगवान पहुंचाएंगे अच्छे जगह या जो भी है वो उनका काम है उनका।
लेकिन आप मतलब आप सरकारी स्कूल में भेजेंगे, सब भगवान की दया पर बच्चों को छोड़ दिए।
उनकी दया पर जो हमको दे रहे हैं उस हिसाब से हम काम कर रहे हैं।
जी प्रणाम, स्वागत है आपका sach Bihar में और हमें सुमित कुमार। देखिए बिहार मतलब बोलते हैं ना, तो बिहार यानी जिद, किसी भी काम को तत्परता से करने की एक ललक, और एक ऐसी ही ललक से आपको मुलाकात कराते हैं। एक व्यक्ति हैं जो कि जिनका नाम है शिव शंकर, और शिव जी के बहुत बड़े भक्त हैं। वो इतने बड़े कि वो खुद मजदूरी करते हैं, खपड़ा के घर में रहते हैं, लेकिन अपनी पूरी गाढ़ी कमाई इस व्यक्ति ने एक मंदिर बनाने के लिए लगा दी, शिव मंदिर, और जो कि सत्रह माले है। आप देख लीजिए सत्रह तल्ला का ये मंदिर है जो कि बिहार के समस्तीपुर में है। समस्तीपुर की ये रोसड़ा जगह है और यहीं पे ये मंदिर स्थित है। इनका घर है, इनका घर देखिए सामने दिखाएंगे तो खपड़े का घर में खुद रहते हैं, कोई भी बेसिक मूलभूत सुविधा नहीं है, लेकिन मंदिर में इन्होंने सत्रह माले मंदिर बनाने में करोड़ों रुपया लगा दी। और इनका कहना है, जब बात किया तो इनके सपने में एक बार शिव भगवान आए और उसके बाद से एक कहानी शुरू हुई। तो सबसे पहले तो हम इन्हीं से मुलाकात करवाते हैं। क्या नाम हुआ बाबा आपका?
शिव शंकर महतो कुशवाहा।
शिव शंकर महतो कुशवाहा। तो आपने सत्रह माले का मंदिर बना दिया आपने, क्या लगा आपको और क्यों ये लगा आपको जरूरत है?
हमको कुछ नहीं लगा, हमारे पे महादेव सवार थे, अपना बनाते चले गए।
महादेव सवार थे।
हाँ, अभी भी रहते हैं सवार, ऐसा नहीं है, सवार थे तभी ये बनाना, बिना बिना सवार का तो ये नहीं बन।
हम्म, कितना रुपया लगा दिए हैं इसमें?
उस टाइम चार साल में दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार ग्यारह तक में इक्यावन लाख रुपये लगाए।
दो हजार चार से लेके ग्यारह तक, सात से ग्यारह तक इक्यावन लाख रुपया लगा दिया अपना जो एकदम पूरा लगाया।
सात से लेकर सात एक, हाँ हाँ हाँ, वो लगा दिए।
अच्छा, और आपका घर वो है तो एकदम आप बेसिक सुविधा में तो आप एक आध माला कम बनाते, अपना भी अच्छा घर बना लेते।
हाँ, खपड़ेल घर है। वो बन गया तो छोटा से बड़ा, छोटा से बड़ा नहीं हो सकता है ना।
हम्म, एकदम जिद में था आपको कि इतना ही बनाना है, आदेश था।
हाँ, उनका जो आदेश था वो पूरा हुआ। हाँ, बिना आदेश का कुछ काम नहीं होता यहाँ।
तो कैसे, मतलब क्या क्या आपको शंकर भगवान की तरफ से क्या आदेश था कि कैसे
वो बोल देते हैं जो भी कहना है, ले चलो ले चलो ऊपर ले चलो।
आपको बोले थे कि बनाने?
हाँ, कभी भी कहीं भी काम अगर गड़बड़ होता था, मिस होता था, बोल देते थे ऐसे नहीं ऐसे ले चलो।
अच्छा, हम्म
वो कह देते थे, जहाँ गड़बड़ हो रहा था वहाँ इशारा कर देते थे, ऐसे नहीं ऐसे ले चलो।
हम्म, आपके घर में और कौन कौन है?
हमारे बच्चे हैं और क्या है।
पत्नी और बच्चे हैं। तो वो लोग नहीं करते कि अपना भी घर अच्छा बना लीजिए ये सब?
हाँ, बच्चे बच्चे उस टाइम जब थे उस टाइम बना रहे थे, मैं कहा चलो एक साल कमाई में बना लेंगे, लेकिन उनकी इच्छा नहीं हुआ तो रोक दिए।
हम्म हम्म
और फिर जब उनकी इच्छा होगा फिर बनेगा।
अच्छा, और अपना घर घर में सुविधा आप नहीं चाहते हैं एकदम नहीं?
चाहने से नहीं होगा, उनकी इच्छा होगा जब ही होगा ना।
अच्छा, देखिए तो ये मंदिर है और कितना बड़ा है, मतलब आप गांव देहात में सोचिए छोटा सा एक मंदिर होता है, लेकिन ये सत्रह तल्ला का मंदिर हो, इतना बड़ा, मतलब इतना बड़ा मंदिर के लिए क्यों लगता है कि जरूरत है? यहाँ पे लोग आएंगे बहुत दूर दूर से, आपको क्या विश्वास है?
देखिए ऐसा हम नहीं बोलते हैं, इसलिए कहेंगे ऐसे बोलता है बाबा महादेव बोल चुके हैं, इस स्थान को बैजनाथ धाम बड़ा मान्यता दे रखे हैं, लेकिन हम नहीं इसलिए कहते हैं जो आदमी हर आदमी कहेंगे ये है वो है बड़ा, हाँ मान्यता मिला है इसलिए पूर्ति भी होता है।
हम्म अच्छा, बैद्यनाथ धाम वाला मान्यता दे रखे हैं। हम्म हम्म
और हमें तो क्या बोलेंगे, हमें तो जितना सज़ा दिए तो हम ही हमारा शरीर ही सहा है, और आदमी क्या जानेंगे इस बात।
हम्म हम्म क्या सजा दी, मतलब क्या, थोड़ा बताइए ना, लोगों को भी जानना होगा ना।
बहुत ही ज़्यादा मिला, <laughs> वो नहीं विश्वास करेंगे ना, बहुत ही सज़ा मिला,
आप क्या, हम इतना दूर से लोग से आए हैं जानने, आपके बारे में हम समझने आए हैं कि एक व्यक्ति जो कि मजदूरी करता था पहले, बाद में ठेकेदारी करने लगा, और उनके दिमाग में ऐसा क्या भूत सवार हुआ कि ये पूरा मंदिर सत्रह तल्ला का बना दिया, छोटा मोटा मंदिर भी नहीं।
बहुत ही सज़ा मिला जितना नहीं मिलना चाहिए।
हम्म
लेकिन यह है उनके लिए तो कम था, लेकिन हमारे लिए बहुत सज़ा था।
हम्म
लेकिन अब महादेव कह दिए तो उसमें से निकल गया, अब हम निकल चुके हैं उससे, लेकिन बहुत ज़्यादा कठिनाई हुआ, कठिनाई में कमी नहीं हुआ।
हम्म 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 तो उस कठिनाई से पार पाने के लिए नहीं।
हाँ हाँ निकल गए, लेकिन हम पीछे हटे नहीं, हम निकल गए पार।
हम्म तो अभी मंदिर कंप्लीट नहीं हुआ, तभी और कंप्लीट जैसे भी होगा आप करेंगे इसको।
हम क्या करेंगे, महादेव अगर हमसे कराना होगा तो पूरा हमसे कराएंगे, उनका कहना है दानी का कमी नहीं है।
अच्छा, तो और लोग भी अब मदद कर रहे हैं इसमें?
हाँ चंदा करते हैं, आते हैं, जो भी है आन जान है।
हम्म सपोर्ट करते हैं।
जब उन हाँ जब उनकी इच्छा होगा तो होगा।
हम्म, नहीं, जब हमने सुना कि समस्तीपुर में रोसड़ा में एक व्यक्ति है जो सत्रह, हाँ रोसड़ा प्रखंड है ये, तो यहाँ पे एक व्यक्ति है जो कि सत्रह माला का मंदिर बना रहा है, सत्रह तल्ला का, तो हम बहुत चक्कर आ गए कि भाई ऐसा क्या जुनून है, समझना बहुत ज़रूरी था।
दूसरा प्रखंड है ये।
तो आ, और ये ऐसा जुनून अब देखिए ना, इनका हम घर दिखाते हैं आपको, ये देखिए खपड़ा का घर है, किसी हाल से रहने लायक ये जगह है, खुद ये एकदम एकदम बेसिक सुविधाओं के साथ रहते हैं। देखिए इनका घर है, ये बच्चा, ये किसी तरह से यहाँ एक व्यक्ति दो व्यक्ति रह सकता है, लेकिन देखिए मंदिर कितना खूबसूरत और सुंदर। आप दोनों बस अंतर देख लीजिए कि क्या है अब क्या। अब देखिए ये तो उनकी मन की बात है, वो कहते हैं कि उनके सपने में शिव भगवान आए, उसके बाद से उन्हें लगा कि ये बनाना चाहिए। बाकी आइए थोड़ा बाबा दिखाइए अपना मंदिर भी, थोड़ा सा हमको दिखाइए। देखिए ये मंदिर है, अब इतना इसका नीचे वाला ग्राउंड तल्ला का परिसर है, तो ये सब इस तरह से, तो डिजाइन वगैरह ही बनवाए कि नीचे कि बस ऐसे ही?
नहीं नहीं, वो महादेव का डिजाइन था।
अच्छा, महादेव का डिजाइन था, सब काम इनका महादेव के कहने से हुआ।
हाँ
अच्छा एक बात हमको समझ में आया, आपका नाम है शिव शंकर महतो कुशवाहा, तो आप एक कुशवाहा जाति से हैं और कोईरी कुशवाहा।
हाँ हाँ हाँ,
ज़्यादातर बोला जाता है कि मंदिरों में बाबा जी पंडित जी बनाते हैं। अब देखिए जातिवाद को तो हम इतना नहीं मानते, बाबा भगवान पे तो सबका हक है, लेकिन फिर भी एक होता है ना ये मानसिकता।
वो होता है, लेकिन हमें तो ऐसा नहीं है, हमें तो पहला पूजा दे रखे हैं महादेव।
हाँ अच्छा,
पहला पूजा हमें ही दे रखे हैं।
पहला पूजा पुजारी आप इस मंदिर के आप ही रहेंगे ना ये?
हाँ हाँ दे रखे हैं, अब आगे जो होगा।
हम्म दे रखे हैं वो कि आप ही इस, इस चीज का करता।
हाँ हाँ पहला पूजा हमको मिला है, हम कर हाँ हाँ।
पहला पूजा आपको रख रखना है। सत्रह माले का मंदिर है तो सब सब पे क्या शंकर भगवान का ही पूरा मंदिर है?
नहीं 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 ऊपर कुछ नहीं है, नीचे है, नीचे।
कैसे? नीचे नीचे और ऊपर में क्या है?
हाँ अभी खाली है, पहली मंजिल पर समय आने पर अपना ऊपर मूर्ति बैठेंगे, लेकिन अभी नहीं।
ऊपर में और हम्म तो अभी बस खाली है, अभी धीरे धीरे बन रहा है।
हाँ धीरे धीरे बन रहा है, जैसा समय आएगा वैसा जो उनका इच्छा होगा।
हम्म और क्या कहना है और लोगों से क्या कहेंगे? लोगों से कोई मदद की कि मंदिर बनाना चाहिए सबको?
मदद तो जो भी है वो देंगे ही दें, लेकिन सबसे बड़ी बात है जो स्थान पर आए।
हम्म हम्म स्थान पे आए, यहाँ के लोग देखें।
हाँ हाँ स्थान पर आए, देखें, पूजा करें, जो भी मन की बात है वो रखें, जो भी इच्छा है दान दें, उसी के।
हम्म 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 बिहार देश दुनिया से देखिए इनका एक ही इच्छा है कि इनके गांव में लोग आए, इस मंदिर में आए। इनका एक इच्छा ये भी था कि देश दुनिया से लोग जो घूमने आते हैं इस मंदिर को जरूर देखने एक बार आए और यहाँ पे आके अपना मनोकामना की पूर्ति करवाएं। और बच्चे क्या करते हैं? आप लोग क्या करते हो बच्चे?
ये सब नहीं।
ये सब पढ़ाई लिखाई करते हैं। आप यहीं पे घर है इन लोग का?
हाँ ये सब पास में ही घर है,
आप आपके बच्चे क्या करते हैं ये बताइए?
सब सरकारी स्कूल में पढ़ रहा है।
सरकारी स्कूल में। तो एक बात बताइए, लोग कहेगा कि आप मंदिर बनवा रहे हैं इतना अच्छा और अपने बच्चों को बढ़िया से पढ़ाई भी नहीं करवा रहे हैं, तो ये तो अच्छा बात नहीं है।
हाँ समय समय की बात होती है। समय था जो लड़का लड़की भी एक ही था, लड़का एक लड़की था, उस टाइम तो पढ़ रहा था।
अब आपके पूरी गरीबी हो गई है आपके पास अभी कोई।
हमारी गरीब क्या होगा, महादेव का देन है, बहुत गरीबी तो बहुत हो गए थे, लेकिन अभी तो ठीक है, नहीं तो हाँ बहुत ही गरीबी कर दिए थे।
हम्म अभी ठीक है, लेकिन लोग कहेगा ना कि बच्चा को आप पढ़ाए नहीं अच्छा, आपकी पत्नी को शिकायत नहीं है कुछ?
कोई आप कहने पत्नी क्या कहेंगे, गुस्सा कर के उसे क्या चलेगा उसका, उसके गुस्सा होने से क्या होगा।
नहीं, गुस्सा नहीं करती है कि बच्चों को नहीं पढ़ाए? हाँ? नहीं चलना चाहिए ना, वो भी बच्चों को लेकर अगर चिंतित है तो अच्छा अच्छा बात है ना कि चिंता करना चाहिए।
हाँ, इतना कोई चिंता नहीं है, इतनी कोई चिंतित नहीं है।
हम्म कितनी बच्चे हैं आपके?
चार लड़का एक लड़की।
चार लड़का एक लड़की, और चारों का आप सरकारी स्कूल में भेज रहे हैं?
नहीं अभी एक तो बड़ा हो गया, बालिग हो गया, वो बाहर कमा रहा है।
हम्म हम्म नहीं देखिए बच्चों को ही पढ़ाइए, हम ये कहेंगे, भगवान भी यही चाहते हैं कि आपके बच्चे बहुत अच्छे जगह पे जाएं,
वो भगवान पहुंचाएंगे अच्छे जगह या जो भी है वो उनका काम है, उनका
लेकिन आप मतलब आप सरकारी स्कूल में भेजेंगे, सब भगवान की दया पर बच्चों को छोड़ दिए।
उनकी दया पर जो हमको दे रहे हैं उस हिसाब से हम काम कर रहे हैं।
चलिए तो देखिए ये मंदिर बनवा रहे हैं सत्रह माले का, इनके बच्चे सरकारी स्कूल में जाते हैं। हालांकि हमने रिक्वेस्ट किया कि आप बच्चों को ही पढ़ाइए, बहुत अच्छी बात है। और देखिए यहाँ पे क्या क्या और लिखा हुआ है, ये सब क्या इक्यावन लाख लागत से मंदिर निर्माण हुआ है, फिर भी अधूरा है, इसे पूरा करने के लिए अपना इच्छा अनुसार देखिए इक्यावन लाख ही अपना पैसा लगा दिए हैं इसमें, और उसके बाद भी एक खाली नहीं बना है, तो लोगों की मदद की ज़रूरत है। तो सोचिए एक व्यक्ति कितना, और ये पूरा देखिए यहाँ पे श्याम महतो, सीताराम महतो और ये सब रामदेव महतो, परमानंद महतो, इन लोगों ने ये ये मदद किया है जिसका ये बोर्ड लगाए हैं।
तो देखिए लोगों में जुनून और शिव भक्ति किस लेवल पे हो सकती है, इसका एग्जाम्पल समस्तीपुर के रोसड़ा से आपको हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि देखिए हमने बार बार कहा कि देखिए एजुकेशन भी ज़रूरी है। ये बाबा से भी हमने बोला कि अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ाइए, भगवान पूजा पाठ बहुत ज़रूरी है, हम ये नहीं कहते कि वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन बच्चों की अच्छी पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है जिससे वो समाज में एक अच्छे ओहदे पे जा सकें। उसके बाद पूजा भक्ति भी, भगवान भी यही चाहते हैं कि आप सभ्य बनो और सभ्य एजुकेशन से इंसान बनता है। तो बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। शिव शंकर महतो के यहाँ हम लोग आए हैं और इनकी जो ये कोशिश है अपने धन संपत्ति से बनाने का, एक मजदूर व्यक्ति की कहानी है जो कि मंदिर अपने पैसे से खुद कंगाल है लेकिन बनवा दिया। ये बिहार के दास्तान है। बिहार मतलब जीत, वहीं से मैंने शुरू किया था। राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट करके।